उत्तर प्रदेश में गैर मान्यता प्राप्त मदरसों का सर्वे हो चुका है। 8500 के करीब यह आंकड़ा है और उसके बाद सरकार की तैयारी है कि अब आगे किस तरह की कार्रवाई होगी। हमारे साथ बात करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण राज्य मंत्री Danish Azad Ansari हैं। दानिश जी, जिस तरीके से पूरा सर्वे हुआ, तमाम तरह की बातें हुई थी, कई आपत्तियां भी थी, लेकिन आप लोगों ने कर लिया है। अब आगे क्या, क्योंकि जो आंकड़ा आ गया उसके आधार पर कई चीजों में आप जाने वाले थे, सरकार की आगे क्या प्लानिंग है?
देखिए, उत्तर प्रदेश में हमारी योगी सरकार लगातार अल्पसंख्यक समाज के लिए और ख़ासतौर पर हमारे मुस्लिम समाज के नौजवानों के अच्छी शिक्षा के लिए काम कर रही है। इसी दिशा में सकारात्मक भाव से ये जो गैर मान्यता प्राप्त मदरसों का सर्वे कराया गया पूरे प्रदेश भर में, जिसमें पूरे देश भर में तमाम जिलों से सबने इसका सहयोग किया और सर्वे रिपोर्ट आ गई है। करीब आठ हज़ार चार सौ छियानवे के लगभग ऐसे गैर मान्यता प्राप्त मदरसे पूरे प्रदेश भर में ऐसे आंकड़े आए हैं। निश्चित तौर पे जब आगे सरकार कोई योजना पॉलिसी बनाएगी तो ये आंकड़े बहुत मददगार साबित होंगे और योगी सरकार ने लगातार नौजवानों को अच्छी शिक्षा से जोड़कर उनको आगे करियर में बढ़ने के लिए, जीवन में आगे बढ़ने के लिए और प्रदेश और देश के मुख्य धारा से जुड़ने के लिए हमेशा सकारात्मक पहल, सकारात्मक कदम उठाए हैं। और इस सर्वे के माध्यम से जो ऐसे आम मुस्लिम परिवार के बच्चे जो उन मदरसों में पढ़ने जाते हैं, ग्यारह बिंदु थे उन इस सर्वे में, ग्यारह सवाल थे। उन सवालों का मकसद ये था कि बेसिक फैसिलिटीज़ जो उन बच्चों को मिलनी चाहिए वो मिल रही है कि नहीं मिल रही है, और आंकड़े आने के बाद हम आगे और बेहतर और अच्छा अपने नौजवानों के लिए कैसे कर सकते हैं, इस दिशा में सरकार काम करेगी।
एक और महत्वपूर्ण चीज़ थी वो थी पाठ्यक्रम को लेकर के, क्योंकि आप लोग चाहते हैं कि मॉडर्न एजुकेशन हो, दीनी तालीम के साथ बाकी विषय भी बच्चे पढ़ें, लेकिन मदरसों के स्टेक होल्डर्स का मानना लगातार ये रहा है कि पाठ्यक्रम इंटरफेरेंस बर्दाश्त नहीं है, क्योंकि मदरसों का मकसद ही छूट जाएगा, तो वो नहीं चाहते कि आप किसी भी तरह की दखलंदाजी करें उनके पाठ्यक्रम को।
देखिए, योगी सरकार किसी भी पाठ्यक्रम में कोई दखलंदाजी नहीं किया उसने कभी भी। 2017 के बाद से उत्तर प्रदेश में योगी सरकार है, दीनी तालीम में योगी सरकार ने कहीं कोई छेड़छाड़ नहीं की। आज हमारे जो मान्यता प्राप्त मदरसे हैं वहाँ बच्चा दीनी तालीम के साथ साथ आधुनिक शिक्षा भी लेता है। आधुनिक शिक्षा भी हमारे बच्चों को मिले, ये भी योगी सरकार की सोच है। वो मैथ साइंस कंप्यूटर भी पढ़े, वो उर्दू भी पढ़े, वो दीनी तालीम भी ले। ये तमाम चीज़ें मुहैया योगी सरकार अपने नौजवानों को कराना चाहती है और पूरी ईमानदारी से हमारे प्रयास का ही नतीजा है कि आज हमारे अल्पसंख्यक समाज का नौजवान भी वो अच्छी शिक्षा लेके हमारे कौम का नाम, हमारे प्रदेश का नाम रोशन कर रहा है।
लेकिन मौलाना का मानना है कि अगर ये एजुकेशन उसे चाहिए तो वो किसी कॉन्वेंट स्कूल में जाएगा या प्राइवेट स्कूल में जाएगा, मदरसे का मकसद तो कुछ और ही है, वो दीनी तालीम के साथ उसको जोड़ना है, तो उससे आप क्यों डेविएट करना चाह रहे हैं?
नहीं, मदरसे के मकसद को हम कोई भटकाना या उसको डाइवर्ट करना नहीं चाह रहे हैं। ये एक सर्वे था ग्यारह बिंदु का। अगर सर्वे में कोई भी अगर उस ग्यारह बिंदु के सवालों को देखेगा तो उसमें ना कोई कोर्स से रिलेटेड ना आ, कोई चेंजिंग रिलेटेड सवाल थे। उसमें ये था कि भाई बेसिक फैसिलिटीज जैसे फर्नीचर है, साफ पेयजल है, टॉयलेट है, इंफ्रा है, ये चीज़ें मुहैया हो रही कि नहीं हो रही हैं, कितने छात्र हैं, टीचर्स कैसे पढ़ा रहे हैं, कौन कितने छात्र पे कितने टीचर्स हैं, तो ये जानकारी अगर सरकार ले रही है तो इसमें किसी को कोई भी आपत्ति नहीं है।
दारुल उलूम पहले ही आपके मदरसे के सर्वे का विरोध कर चुका है। उनका मानना है कि वो चूंकि मदद नहीं लेते तो किसी तरह का इंटरफेरेंस बर्दाश्त नहीं करेंगे।
देखिए, कहीं कोई डिससेटिस्फेक्शन नहीं है। मौलाना हमारे धर्मगुरु, हमारे मौलाना, हमारे जितने भी समाज के लोग हैं, सबने इस सर्वे में सहयोग किया। अगर सहयोग नहीं किया होता तो पूरे व्यवस्थित तरीके से तय समय में ये सर्वे पूरा नहीं हुआ होता। हाँ, कुछ विपक्षी दल के नेताओं को ज़रूर दिक्कत थी, क्योंकि विपक्षी दल के नेता वो नहीं चाहते कि मुस्लिम समाज के बच्चे भी शिक्षित होकर आगे बढ़ें, लेकिन योगी सरकार ये सबकी सरकार है और ये पूरी ईमानदारी से हमारे मुस्लिम समाज के लिए, अल्पसंख्यक समाज के हित के लिए काम करने वाली सरकार है और हम पूरी ईमानदारी से अपने समाज के, का, के को आगे तरक्की की तरफ बढ़ाने की दिशा में।
विपक्ष तो ये भी कहता है कि केवल मदरसे ही क्यों, सरस्वती शिशु मंदिर और तमाम जो धार्मिक संस्थान बाकी विद्यालय चल रहे हैं उन पर भी आप क्यों नहीं सर्वेक्षण?
तो विपक्ष को अपनी जानकारी बढ़ानी चाहिए। विपक्ष को अगर आरटीआई एक बहुत आसान माध्यम है, उनको आरटीआई लगा के पूछना चाहिए कि कितने बेसिक शिक्षा स्कूलों में ऐसा सर्वे हुआ, कितने स्वास्थ्य विभाग में ऐसा सर्वे हुआ। हर डिपार्टमेंट समय समय पे अपना सर्वे करा के डिपार्टमेंट का समाज के बेहतरी के लिए काम करता है, चाहे बेसिक शिक्षा विभाग में हो, स्वास्थ्य विभाग हो, चाहे अन्य कोई भी डिपार्टमेंट हो। उसी तरीके से मदरसा शिक्षा भी अगर सर्वे कराकर बेहतरी के लिए काम कर रही है तो इसमें विपक्ष को घबराने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। योगी सरकार पूरी संजीदगी से अपने समाज के हित के लिए, समाज की तरक्की के लिए, अपने मुस्लिम कौम के नौजवानों की अच्छी शिक्षा के लिए काम कर रही है और इसी काम का नतीजा है कि आज एक विश्वास जो योगी सरकार पे है, ये अपने काम की वजह से है।
बिल्कुल साफ तौर पर इस पूरे मामले को लेकर के जहां पर सरकार ने अपना रुख साफ किया है कि सर्वेक्षण के बाद जो आंकड़े हैं उसके आधार पर कैसे इन मदरसों को जोड़ा जाए उसकी कवायद है, लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके का माहौल बन रहा है और मौलानाओं की खास तौर पर जो आपत्तियां आ रही हैं और एक जो शक लगातार बढ़ रहा है उसने कहीं ना कहीं इस पूरे मामले को लेकर के तूल जरूर दिया है। लखनऊ से कैमरामैन रोहित कांत के साथ अभिषेक मिश्रा, आज तक।